तो गाइज़ काफ़ी लोगों को लगता है कि बाहर जाने के लिए हमें कोई एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता होगा या फिर कोई टेक्निकल इंटरव्यू निकालना पड़ता है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाहर जाने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ें चाहिए। So hello guys, welcome back to my YouTube channel, this is Sahil Gupta. मैं आ गया हूँ एक नए व्लॉग के साथ। तो कैसे हैं आप लोग? सो गाइज, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बाहर किसी भी कंट्री में जाने के लिए, किसी भी College या university में अप्लाई करने के लिए आपको किस किस डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। सो गाइज, एंड तक देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि कोई भी डॉक्यूमेंट मिस हो गया तो आप लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी। एंड गाइज, अगर आपको कोई भी क्वेरीज आती हैं तो आप लोग मुझे Instagram पे dm कर सकते हैं, मैं वहाँ पे हर टाइम एक्टिव रहता हूँ। एंड अगर गाइज आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो शेयर कर देना, एंड जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो गाइज़, काफ़ी लोगों को लगता है कि बाहर जाने के लिए हमें कोई एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता होगा या फिर कोई टेक्निकल इंटरव्यू निकालना पड़ता है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाहर जाने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ें चाहिए। एक तो हमारा ielts क्लियर होना चाहिए, दूसरा हमारी प्रोफाइल अच्छी होनी चाहिए। तो ielts में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ielts बहुत ईजी एग्जाम है। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ielts बहुत आराम से निकल जाएगा। दूसरी चीज़ है, आपके पास गुड प्रोफाइल होनी चाहिए। गुड प्रोफाइल से मतलब है आपके पास ये ये डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली होने चाहिए। इन ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं तो आप किसी भी university में, College में अप्लाई कर सकते हो, and there are very good chances कि आपको वहाँ से रिवर्ट आ जाए। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की हमें नीड है। मैं उन डॉक्यूमेंट्स को एक बार डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा ताकि आप लोग वहाँ से भी देख पाएँ। एंड इन डॉक्यूमेंट्स को आप स्कैन करके अपने फ़ोन में रख लेना, क्योंकि जब आप ऑनलाइन अप्लाई करते हो तो हमें हार्ड कॉपी की ज़रूरत नहीं होती है, आप directly scan copy online portal पे अपलोड कर सकते हो। गाइज, अगर सबसे पहले डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपको चाहिए आपके टेंथ की मार्कशीट। गाइज, ये टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट, तो इसे कैम स्कैनर से स्कैन करके अपने फ़ोन में अपलोड कर लेना ताकि आप अपने फ़ोन से डायरेक्टली अप्लाई कर सको। तो पहला हो गया आपकी टेंथ की मार्कशीट। सेकेंडली आपको चाहिए आपके ट्वेल्थ की मार्कशीट। सो गाइज, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट किसी भी university में सबसे पहले अप्लाई होती है, because हर एक university का अपना क्राइटेरिया रहता है। कोई सिक्सटी परसेंट से ऊपर मांगता है टेंथ ट्वेल्थ में, कोई सेवेंटी परसेंट से ऊपर मांगता है। ये इन्फॉर्मेशन आपको पोर्टल पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए। गाइज, अगर ग्रेजुएशन के बाद की डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट चाहिए वो है आपको आपका पासपोर्ट। गाइज, पासपोर्ट का फ्रंट पेज और बैक पेज को स्कैन करके रखना, सिर्फ इन दो पेजेस की ज़रूरत पड़ती है आपको फॉर फर्दर प्रोसेस। अगला डॉक्यूमेंट है वो है आपका ielts का स्कोर। ऐसे ielts की रिपोर्ट जनरेट होती है। सो अगर आप किसी भी कंट्री जा रहे हो, you need ielts. तो गाइज, नेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो है वो है आपका L O R, which is letter of reference, जो आपको या तो College से मिल जाएगा या फिर आपको ऑफिस से मिल जाएगा, जिसका मतलब है कि वो लोग आपको रेफर कर रहे हैं फॉर फर्दर स्टडीज़। तो गाइज, मैंने तीन एल ओ आर बनवाए थे, आपको तीन की रिक्वायरमेंट होगी।
दो मैंने दो एल ओ आर College से बनवाए थे और एक ऑफिस से बनवाया था। और जो एल ओ आर बनता है वो उन्हीं के लेटर हेड पे बनता है और जिसमें प्रॉपरली या तो वहाँ के एच ओ डी के या फिर आपके मैनेजर के सिग्नेचर होते हैं। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, वो है आपका S O P, statement of purpose, जो कि बहुत मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, जिसके बेसिस पे आपकी पूरी प्रोफाइल जज होती है। इसका अकेले का वेटेज इतना है कि अगर ये डॉक्यूमेंट आपका सही बन गया तो आपको किसी भी College में और university में आराम से एडमिशन मिल जाएगा। तो गाइस एस ओ पी का क्या मोटिव रहता है? ये बेसिकली स्टेटमेंट ऑफ पर्पस होता है, एक डिटेल्ड डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आप अपने आने का पर्पस को एक्सप्लेन करते हो कि आप वहाँ पे क्यों आना चाहते हो और क्या करने आना चाहते हो, कौन से कोर्स के लिए आ रहे हो, कौन सी कंट्री में आ रहे हो और इसी कंट्री में क्यों आना चाहते हो, यही College क्यों आपने चूज़ किया। तो ये काफ़ी डिटेल्ड होता है। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको अच्छे से आपको टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा ताकि आपका एसओपी बिल्कुल रिजेक्ट ना हो। तो गाइज नेक्स्ट डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, वो है आपके ग्रेजुएशन की मार्कशीट। सो गाइज मैंने बीटेक किया हुआ है, ये है मेरे ग्रेजुएशन की मार्कशीट सेमेस्टर वाइज। ऐसे ही सेम एक ट्रांसक्रिप्ट होती है, तो बड़ा कंफ्यूजन होता है ट्रांसक्रिप्ट में और ग्रेजुएशन की मार्कशीट में। तो गाइज जैसे आप देख सकते हो ग्रेजुएशन की मार्कशीट में सेमेस्टर वाइज हर एक सेमेस्टर का अलग रिजल्ट है, अलग अलग मार्कशीट है। बस ट्रांसक्रिप्ट जो है वो एक ही पेपर पे सारे सेमेस्टर का रिजल्ट उसमें लिखा होता है। वो university से आती है एक सील्ड एनवलप में, तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो गाइज उसके बाद चाहिए आपको आपका पासिंग सर्टिफिकेट। ये है मेरा पासिंग सर्टिफिकेट, मेरे ग्रेजुएशन का पासिंग सर्टिफिकेट। तो ये ग्रेजुएशन का पासिंग सर्टिफिकेट प्लस मार्कशीट जितने भी सेमेस्टर वाइज है वो आपको सब एक ही डॉक्यूमेंट में पीडीएफ में करके अपलोड करनी होती है। उसके बाद चाहिए आपको बैकलॉग का सर्टिफिकेट। अगर आपकी कोई भी बैकलॉग है तो बैकलॉग का एक सर्टिफिकेट बनता है university से, वो आपको अपलोड करना होता है। तो मेरे, मेरी कोई बैकलॉग नहीं थी तो मेरे पास उसका सर्टिफिकेट नहीं है। सो गाइज नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है आपका ट्रांसक्रिप्ट। ये ट्रांसक्रिप्ट है, ये मैंने university से ऑर्डर करी थी, तो आप भी ऑर्डर कर लेना। ये एक सील्ड एनवलप में आती है, मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसे होती है गाइज आपकी ट्रांसक्रिप्ट। तो इसमें सारे सेमेस्टर का रिजल्ट एक ही जगह होता है, एक ही पेज पे। तो ये आपकी ट्रांसक्रिप्ट है। मैंने चार ट्रांसक्रिप्ट ऑर्डर करी थी, जिसमें से मैंने एक ओपन कर ली थी और उसे स्कैन करके रख लिया था ताकि मैं अपलोड कर सकूं। बाकी तीन मेरे पास सील्ड पैक रखी हुई हैं। बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो ट्रांसक्रिप्ट डिमांड करती हैं बाई कोरियर, तो आपको कभी-कभी भेजनी भी पड़ जाती है यहाँ से transcript. So guys last document जो है वो है आपका रिज्यूमे। तो गाइज रिज्यूमे भी अच्छे से तैयार कर लेना, क्योंकि उसके बेसिस पे भी आप जज होते हो। तो रिज्यूमे में आप अपनी जो भी इंटर्नशिप है वो मेंशन कर सकते हो, या फिर आप जॉब कर रहे हो तो उसके प्रोजेक्ट्स डाल सकते हो, आपके College के इंटरनल प्रोजेक्ट्स जो रहे हैं, एक्सटर्नल प्रोजेक्ट जो रहा है, या फिर बाकी आपने जो भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ करी हैं वो सब आप रिज्यूमे मेंशन करना, क्योंकि रिज्यूमे भी बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपको कोई भी क्वेरी या डाउट हो तो मुझे आप Instagram पे dm कर सकते हो। सो, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.